जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आज की इस महत्वपूर्ण क्लास में, जिसमें हम चर्चा करने जा रहे हैं भारत के अंदर अभी कुछ ऐसी चीज़ देखने को मिली है जो आज से पहले भारत के इतिहास में कभी नहीं हुई है। जी हाँ, भारत का एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है, उसने हाल फिलहाल में एक बात जानकारी साझा करी है और उसने बताया है कि भारत के Ladakh के अंदर auroras का फॉर्मेशन देखने को मिला है। तो जान रहे होंगे आज की इस क्लास में कि आखिरकार क्या होते हैं auroras, इंडिया में इसका फॉर्मेशन कितना महत्वपूर्ण रखता है, साइंटिस्ट को किस बात के लिए चौंका रहा है और किस तरह से इनका फॉर्मेशन होता है, कितने महत्वपूर्ण होते हैं और कहाँ कहाँ पर हम इन auroras को देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। बट वीडियो को शुरुआत करने से पहले यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और मिलते हैं आपको इस पूरी वीडियो के एंड। साथियों, अभी हाल फिलहाल के अंदर काफ़ी सारे न्यूज़पेपर्स के अंदर ये हेडलाइन पब्लिश हो रही है जिसमें बताया जा रहा है a big buzz over aurora like sighting in Ladakh skies, rare northern lights witnessed in Ladakh, not an air glow, confirms Hanle sources. तो ये इन्होंने ये जानकारी देने की कोशिश की है। एक इंडिया का एक इंस्टीट्यूट है जिसको बोलते हैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स। तो उसने ये बताया है कि भारत के जो Ladakh वाला पोर्शन है वहाँ पर जो है northern lights देखने को मिली हैं और ये जो northern lights थी ये दो दिन लगातार देखने को मिली, एक तो बाईस अप्रैल और एक तेईस अप्रैल के दिन। तो वहाँ पर जो Tourist थे जो उस जगह को एक्सप्लोर करने के लिए गए हुए थे, उन्होंने इस बात का नज़ारा देखा और उसके बाद फिर इस रिसर्च इंस्टीट्यूट की तरफ से भी एक वीडियो साझा करी गई है। देखिए क्या है, देखिए ये एक Indian Astronomical Observatory Hanle है, उसकी तरफ से ये कुछ इस तरह की पिक्चर्स को जो है साझा किया गया है। और ये देखिए आप, मैं सात सेकंड की वीडियो लेके आया हुआ हूँ, ज़रा इसमें एक बार देखिए आप कि ये स्काई है, इस स्काई के अंदर आपको कुछ observation देखने को मिल रहा होगा, लाइक ये चमकती हुई नज़र आ रही होगी आपको। एक मिनट मैं इसको दोबारा से ओपन करने की कोशिश करता हूँ, आप इसको एक बार चेक कीजिए। ये देखिए यहाँ पे जो है आपको इसके अंदर चमकता हुई नज़र आ रही होगी। तो ये बेसिकली एक रेयर एलिमेंट है, रेयर काइंड ऑफ इवेंट है, जिसको पाँच से छः सेकंड के अंदर ऑब्जर्व किया गया है। तो इसको इसको जारी किया गया है, किसके द्वारा किया गया है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स और यहाँ की एक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी है जिसका नाम है Hanle ऑब्जर्वेटरी, जो कि Ladakh के अंदर है। तो उसने इस चीज़ को स्पॉट किया है। तो उम्मीद करते हैं आपको यहाँ तक तो समझ में आया होगा। अब ये auroras का फॉर्मेशन किस लिए होता है, ये एक बार समझने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार ये auroras का फॉर्मेशन किस लिए होता है। तो देखिए ये जो auroras होते हैं ये किसकी वजह से बनते हैं, sun की वजह से बनते हैं। तो जब हम बात करते हैं sun के अंदर, तो sun जो होता है काफ़ी सारे मिलियन और बिलियन पार्टिकल्स से मिलकर बना हुआ है, ठीक है। और वो मिलियन और बिलियन पार्टिकल्स जो हैं किसके फॉर्म में, एक तो हाइड्रोजन की फॉर्म में, एक आपका हीलियम की फॉर्म में है। तो हाइड्रोजन और हीलियम की प्रेजेंस की वजह से और साथ ही साथ कुछ अदर एलिमेंट्स की वजह से ये जो sun है वो बना हुआ है। अब sun पता है आपको अल्टीमेट एक सोलर मतलब एक लाइट का सोर्स है, सोर्स ऑफ लाइट है सन, ठीक है। अब सोर्स ऑफ लाइट होने के साथ साथ यहाँ पे कुछ अदर एलिमेंट्स जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं और सन की एक आउटर मोस्ट लेयर होती है जिसको हम बोलते हैं कोरोना। उस कोरोना का जो टेम्परेचर होता है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होता है और उस हाई टेम्परेचर के होने की वजह से वहाँ के जो पार्टिकल्स होते हैं वो कई बार सन के एटमॉस्फेयर को छोड़ के सन के एटमॉस्फेयर को छोड़ के अर्थ के एटमॉस्फेयर में या जो सोलर सिस्टम है उसके अंदर एंटर कर जाते हैं। तो ये जो आप पिंक वाले जो पार्टिकल्स देख पा रहे हो, ये जो पिंक वाले पार्टिकल्स हैं, ये जो हैं वो पार्टिकल्स हैं जो कि सन की कोरोना लेयर से बाहर निकले हुए हैं, सन के एटमॉस्फेयर को छोड़ चुके हैं। अब ये जो पार्टिकल्स होते हैं ये क्या होते हैं, chargedparticles होते हैं। जिस तरह से इनको इस तरह से समझिए आप, जिस तरह से अर्थ के ऊपर विंड चलती है, हवा चलती है, ठीक उसी प्रकार से जो सन के ऊपर विंड चलती है उनको हम solarwind या solar flares के नाम से जानते हैं। और वो विंड जो होती है कई बार chargedparticles के रूप में चल रही होती है। बेसिकली इनके ऊपर या तो पॉजिटिव चार्ज होता है या फिर नेगेटिव चार्ज होता है। और जब ये चार्ज पार्टिकल जो सन के एटमॉस्फेयर से बाहर निकलते हैं और बाहर निकलने के बाद जब ये अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर करने की कोशिश करते हैं तो हर कोई अपना अपना बचाव करना जानता है। उदाहरण के तौर पर यदि आपने बचपन में गेंद खेली हो, तड़ीमार एक गेम होता है, यदि आपने उसको कभी खेला हो तो आप जब सामने वाला व्यक्ति जो होता है बॉल मारने की कोशिश करता है तो आप बचने की कोशिश करते हो। और कई बार अगर वो बॉल जो है आपके शरीर के एक इंपॉर्टेंट ऑर्गन को टच करती है या लगती है, हिट करती है, तो आपको वहाँ पर दर्द भी होता है। ठीक उसी प्रकार से अर्थ जो होती है ये सामने से जो chargedparticles आ रहे हैं ये उसके लिए एक तड़ी मार की गेंद के रूप में है। और अर्थ अपना उसको बचाने के लिए क्या करती है, अर्थ अपना एक मैग्नेटिक फील्ड को क्रिएट कर लेती है। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से अर्थ जो है अपना मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करती है, जिससे कि जो chargedparticles सन की तरफ से आ रहे हैं, जिनको हम आ, बोलते हैं सन की तरफ से जो आ रहे हैं chargedparticle, तो उनसे प्रिवेंट हुआ जा सके। लेकिन कई बार क्या होता है, इनकी जो रेट ऑफ एमिशन होता है सन से वो काफ़ी ज़्यादा हाई अमाउंट के अंदर होता है और उस इवेंट को हम बोलते हैं coronalmassejection, ठीक है। अब जब ये इवेंट जो होता है इसके अंदर क्या होता है, कई सारे number of millions of charge particles आ रहे होते हैं सन से, और उसकी वजह से अर्थ की जो एक मैग्नेटिक फील्ड होती है वो भी कई बार ब्रेक डाउन कर जाती है। और ब्रेक डाउन होने की वजह से कुछ जो chargedparticles हैं जो सन से आ रहे हैं वो इस अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एंटर कर जाते हैं। ये आप रेड वाले और येलो वाले जो स्पॉट्स देख पा रहे हैं, तो ये कुछ chargedparticles जो हैं वो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एंटर कर चुके हैं। अब अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, नॉर्थ पोल से लेकर साउथ पोल तक मूव कर रही होती है। तो ठीक उसी प्रकार से ये जो chargedparticles होते हैं वो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड के अंदर भी घूमने लगते हैं। और घूमने के दौरान क्या होता है, एक ये पोल पे पहुँचते हैं जब या तो नॉर्थ पोल के ऊपर या फिर साउथ पोल के ऊपर, तो वहाँ के जो प्रेजेंट पार्टिकल्स होते हैं उनके साथ ये जो chargedparticles होते हैं वो इंटरेक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। और उस इंटरेक्शन के दौरान जो है एक पोलर कस्प के रीजन के अंदर, जिसको नॉर्थ पोल के ऊपर और साउथ पोल के ऊपर जब ये उस प्रेजेंट एग्जिस्टिंग पार्टिकल्स के साथ इंटरेक्ट करना स्टार्ट करते हैं तो कुछ इस तरह की लाइट्स का फॉर्मेशन देखने को मिलता है आपको।
तो उम्मीद करते हैं आपको यहाँ तक ये जो auroras का जो लाइट का फॉर्मेशन है वो क्यों होता है ये आपको समझ में आ गया होगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आखिरकार ये कहाँ कहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो देखिए ऑरोरा क्या होता है, एक पोलर लाइट्स का इवेंट होता है, नेचुरल फेनोमेनन होता है जो कि हाई लैटिट्यूड रीजन्स के अंदर अर्थ के एटमॉस्फेयर के अंदर देखने को मिलता है। पर्टिकुलरली कौन कौन से रीजन्स के अंदर, आर्टिक रीजन और अंटार्कटिक रीजन। अब ये आर्टिक रीजन कौन सा होता है और अंटार्कटिक रीजन कौन सा होता है, तो इसको ज़रा समझिए। देखिए आपका अर्थ है, अर्थ के ऊपर ये इक्वेटर प्रेजेंट होता है, इसको हम जीरो डिग्री की लाइन बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद जब ये sixty six and half degree north के जो ऊपर का पोर्शन होता है उसको हम आर्टिक रीजन के नाम से जानते हैं, जो कि फ्रिजिड जोन के अंदर आता है। और वहीं अगर ये, अ, सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर हो रहा है, sixty six and half degree south के नीचे के पोर्शन को हम अंटार्कटिक जोन के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब arcticircle के अंदर जो है आपके एक तो Norway आ जाता है, एक sweden आ जाता है, एक फिनलैंड आ जाता है, एक Iceland, Greenland, Canada, Russia, Alaska, ये सारे जो रीजन होते हैं वो तुम्हारे किसके अंदर आ जाते हैं, arcticircle के अंदर आ जाते हैं। तो यदि ये जो auroras का फॉर्मेशन हो रहा है, है ना, ये जो auroras का फॉर्मेशन होता है, यदि ये नॉर्दर्न रीजन के अंदर या आर्टिक रीजन के अंदर फॉर्मेशन होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, aurora borealis बोलते हैं या फिर northern lights के नाम से भी जानते हैं, जो कि आपको यूएस के Alaska के अंदर, कनाडा के अंदर, आइसलैंड के अंदर, ग्रीनलैंड के अंदर, Norway के अंदर, sweden के अंदर और फिनलैंड के अंदर देखने को मिल जाएंगे। वहीं जब इन लाइट्स का फॉर्मेशन जो है आपके, अ, सदर्न वाले पार्ट के अंदर हो रहा है, जिसको हम antarcticircle के नाम से जानते हैं, ये आपको antarcticircle दिखाई दे रहा होगा और इस antarcticircle के अंदर इन लाइट्स का फॉर्मेशन होता है तो उसको हम ऑरोरा, वो aurora australis के नाम से जानते हैं, ठीक है। इनको हम अंटार्कटिका के अंदर देख सकते हैं, चिले के अंदर देख सकते हैं, अर्जेंटीना के अंदर देख सकते हैं, न्यूजीलैंड के अंदर देख सकते हैं और Australia के अंदर देख सकते हैं। इतना ही नहीं, ये अर्थ जो है ये अर्थ के ऊपर नहीं ऑब्जर्व किए जाते, बल्कि अर्थ के और जो अदर प्लैनेट्स हैं जैसे कि मार्स। रिसेंटली अभी एक स्पेसक्राफ्ट भेजा गया था नासा के द्वारा, तो उसने बताया है कि मार्स पर भी auroras का फॉर्मेशन होता है। तो ये जो है जहाँ जहाँ पर जिस प्लेनेट के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड्स की प्रेजेंस है उसके एटमॉस्फेयर के अंदर, तो वहाँ पर इस तरह के auroras का फॉर्मेशन देखने को मिल जाता है। मार्स के ऊपर एक होप स्पेसक्राफ्ट था, उसने इस चीज़ को कैप्चर किया था, उसने बताया था कि हाँ भाई ये इंडिया अर्थ के ऊपर नहीं होते हैं बल्कि मार्स पर भी ये जो सेम, अ, जो auroras का फॉर्मेशन है वो मार्स के ऊपर भी होता है। अच्छा, अब यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके साथ साथ यदि आप कभी भविष्य के अंदर एक्सप्लोर करना चाहते हैं कि आप चाहते हैं कि इन लाइट्स को मुझे लाइव के अंदर देखना है, मुझे अपनी आंखों से देखना है, तो मैं आपको कुछ बेस्ट प्लेसेस बता देता हूँ कि आप इन चीज़ों को कहाँ पर विजिट कर सकते हैं। आप ब्रूनी आइलैंड के अंदर विजिट कर सकते हो जो कि, अ, Australia के अंदर प्रेजेंट है। सैटेलाइट आइलैंड को विजिट कर सकते हो, सेंट्रल हाईलैंड्स को विजिट कर सकते हो, ऑस्लो को विजिट कर सकते हो, सेंजा को विजिट कर सकते हो और ट्रॉम्सो को विजिट कर सकते हो। ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं जो कि Norway की हैं, ऑस्लो, सेंजा और Tromso. Bruny island, satellite island और सेंट्रल आइलैंड जो है ये Australia के तीन प्लेसेस हैं जहाँ से आप जो है इन auroras को देख सकते हो अपनी आँखों से। साथियों, कई लोगों का सपना होता है कि वो auroras को देखना चाहें, क्योंकि वो जो लाइट्स होते हैं एक मैग्नेटिक टाइम, टाइम काइंड की लाइट्स होती हैं, एक अलग तरीके की लाइट्स जो कि नॉर्मल स्काई से अलग होती हैं। पूरी स्काई जो होती है एक विशेष काइंड ऑफ लाइट से जगमगा रही होती है और एक स्पेशल काइंड ऑफ इवेंट होता है। तो उम्मीद करते हैं आपको auroras के बारे में जानकारी मिली होगी, आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो आपकी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।